नमस्कार वेलकम टू KABADDI CO। जैसे मैं हमेशा की तरह आपके सामने उन हीरो को लेके आता हूँ, उन छुपे रुस्तम को लेके आता हूँ जिसे हम अनसंग हीरो कहते हैं। तो उनसे वो बातें पूछते हैं जो आप लोगों को नहीं पता, उनसे वो राज जानते हैं जो आप लोगों को नहीं पता। जैसे पहले भी मैं बहुत बार कह चुका हूँ कि हम लोग सितारों को जानते हैं, जो हमारे हीरो हैं उनको जानते हैं, लेकिन उनके पीछे जो सदस्य हैं उनको बनाने वाले फेडरेशंस और जो एसोसिएशंस होती हैं, जो लोग उनके लिए काम करते हैं, इन लोगों को ढूंढते हैं, तराशते हैं, तो उनको मैं आपके रूबरू करता हूं। तो आज हमारे साथ जुड़े हैं Surinder Pahal जी, जो भारतीय संघ कबड्डी अध्यक्ष के प्रेसिडेंट हैं, और जो इनकी मोटिवेशन है जो रिसेंटली मैंने देखी दो साल से, मैं आपको बयान नहीं कर सकता। आज इनसे पूछेंगे कि ये कैसा ये आपको लगन लगी है। वो कहते हैं एक लगन लगी क्या करना, इश्क में जीना इश्क में मरना। तो इनको क्या लगन लगी कि ये कबड्डी के लिए मरने के लिए तैयार हो गए, दिन रात अपना कबड्डी के लिए सोच जाना आना। सो सुरिंदर पाजी, welcome welcome to the KABADDI CO। नमस्कार।
नमस्कार, मेरा सभी कबड्डी प्रेमियों को, कबड्डी से जुड़े हुए हर उस साथी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आप जैसे शख्सियत के साथ हमें आज जुड़ने का मौका मिला और कबड्डी का जितना भी आप लोगों ने इस मुकाम दिया है कबड्डी को, उसके लिए मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूं। बार बार नमस्कार।
नमस्कार सुरिंदर पाजी, ये बताइए कि जब मैं आपसे पहली बार मिला था तो क्या उसके पहले आपके दिमाग में कोई कबड्डी का ये सिलेबस हो, ये पन्ना था जो आपने अभी लिख दिया है?
नहीं नहीं नहीं, आज जब आप आपसे मेरी मुलाकात हुई चेन्नई में, तो उस उस टाइम मुझे कबड्डी के बारे में इतना ज़्यादा मुझे शौक तो था, पर इतना ज़्यादा प्रेम नहीं था कि मैं इतना डेडिकेशन से कबड्डी में। जब आपकी स्पीच मैंने सुनी, आपसे मैं मिला और जब मुझे पता लगा कि कबड्डी के लिए आप इतनी दिन रात मेहनत करते हैं, एक देश से दूसरे देश में जाते हो बच्चों को ट्रेनिंग देने, तो मैं इतना कायल हो गया आपका। और मैंने भी ठान ली उसी दिन से कि मैं भी कबड्डी में जैसा आप कर रहे हो, इससे इतना तो मैं नहीं कर सकता, पर मैं आपके पीछे पीछे जरूर चल सकता हूँ कबड्डी को आगे बढ़ाने के लिए, प्लेयरों को एक सम्मान दिलाने के लिए, प्लेयरों को वो जगह जो उनको नहीं मिली उस तक उनको पहुंचाने के लिए मैं दिन रात एक कर दूंगा। ऐसी मैंने उस दिन प्रतिज्ञा ली आपके ओजस्वी भाषण सुन के और आपका विचार जान के।
देखो सुरेंद्र बाजी, पहल साहब जी, ये तो आपका बड़ापन है। मैं कुछ नहीं हूँ, मैं तो एक तुच्छ हूँ। और जब किसी का साथ साथ में होता है तो तभी ये मुकाम हासिल होता है। ये आप सब लोगों की दुआएँ हैं, साथ है, जो कुछ आज हम हैं। अगर कबड्डी नहीं होती सुरेंद्र पाजी तो शायद हम नहीं मिलते। तो ये है कि कबड्डी एक ऐसा वो परिवार है, एक ऐसी चुंबक है, वो सबको अगर आदमी चाहे जुड़ना तो जुड़ सकता है, अगर अपने आप को खींचना चाहे तो खींच सकता है। अच्छा, मुझे ये बताइए, आप क्या पहले बचपन में भी कभी कबड्डी खेलते थे, जहाँ कभी कुछ इसके बारे में किया?
हाँ, मैं अच्छा स्पोर्ट्स, मैं एथलीट भी अच्छा था और कबड्डी का भी मैं अच्छा प्लेयर था।
वाह वाह।
दोनों ही दोनों ही शानदार।
वाह।
और उसके बावजूद मैंने बारीकी से खेल को देखा है, खेल में कितनी कठिनाई आती है, खेल में बच्चों को क्या-क्या कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, उनको अच्छे कोच नहीं मिलते, उनको अच्छी हेल्प नहीं मिलती, उनको कोई रास्ता नहीं मिलता, वो सारी चीजें मैं फेस करके आया हूँ।
जी। वाह।
और जब मैं कबड्डी में आपके साथ जुड़ा, उसके बाद मुझे लगा कि मैं उन बच्चों के लिए कुछ रास्ता बना पाऊं, उन बच्चों को मैं एक रास्ता दिखा पाऊं। मैं तो एक माध्यम हूं कि उन बच्चों को ये चीजें मिले जो हम हम चीजें जो चीज फेस करके आए हैं, जो हमसे छूट गई, जो हम नहीं करके आए।
जी। जी, ये सच आपने जो कहा है ये बिल्कुल सच है और ठीक है। मैं भी जब कबड्डी खेलता था, कबड्डी करता था, तो जो वीकनेसेस मैंने तब देखे थे, जो फेसेस हमने तब चैलेंज जो फेस किए थे, तो मेरे दिमाग में भी यही था कि आगे जो बच्चे हैं, बच्चों को एक ऐसा मुकाम मिले जैसे आपने कहा, फेयरनेस मिले और ये जो करप्शन है इससे दूर हो। जो बच्चा डिजर्व करता है, जो बच्चा फिजिकली डिजर्व करता है, जिसमें गुण है, वो आगे जाना चाहिए, ना कि वो बच्चा जिसकी जान पहचान है। तो ये आपने बहुत अच्छी बात करी। मेरा ख्याल अच्छे प्लेयर शायद अच्छे मैनेजर नहीं हो सकते, कोचेज नहीं हो सकते, या प्रमोटर नहीं हो सकते, अच्छे प्रमोटर शायद अच्छे प्लेयर नहीं रहे। तो शायद वही जुनून है आपके अंदर सुरेंद्र पाजी, जब से आपने ये कबड्डी की वागडोर भारतीय संघ की संभाली है, आपकी फेसबुक पे मैं देखता रहता हूँ, कोई ऐसा फंक्शन नहीं है, छोटा हो बड़ा हो, आपके लिए कोई नहीं, तो आप जाते हो। ये आप कैसे करते हो? आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी हो, बहुत अच्छी सीट पे हो, तो आप ये कैसे मैनेज करते हो भाई साहब?
जी, मैं एक भारत सरकार का एक अधिकारी भी हूँ और उसके बावजूद मैं एनसीआर जो दिल्ली के आसपास है, मैं साढ़े पाँच बजे छुट्टी हो जाती है तो मोस्टली प्रोग्राम शाम के ही रहते हैं, डे नाइट रहते हैं।
जी।
तो मैं तो मैं हर रोज ऑफ़िस से निकल के सीधा गाँव की तरफ़ दौड़ता हूँ। मैं रात के बारह, एक, दो बजे तक मैं घर लौटता हूँ और जो भी प्रोग्राम हो सौ किलोमीटर, डेढ़ सौ किलोमीटर के दायरे में, मैं उस हर प्रोग्राम को अटेंड करता हूँ ताकि उस बच्चे को, उस बच्चे की जो एक ठान रखी है आगे बढ़ने की, उसकी लगन को मैं आगे बढ़ाने के लिए उस गाँव के उस बच्चे तक पहुँचता हूँ जो बच्चों को कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं मिला, जिसको कोई भी सहारा नहीं मिला, उस प्रतिभा को जो प्रतिभा बिल्कुल बिखरी हुई है उसको इकट्ठा करने के लिए मैं दौड़ता हूँ और यही मेरी ताकत है।
जी। जी। जी।
मैं ऑफ़िस से जैसे ही सैटरडे संडे की छुट्टी रहती है तो दोनों दिन मैं प्रोग्राम में रहता हूँ। मैंने सैटरडे संडे को बिल्कुल पैक कर रखा है बच्चों के लिए।
ये तो हो गया कि आप अपना काम निपटा के ये सेवा में चले जाते हो। इसके साथ-साथ जो हम लोग हैं जिनका परिवार है, एक और ड्यूटी है परिवार की, तो परिवार और नौकरी इसके लिए कैसे आप बैलेंस करते हो?
हाँ, इसके लिए मेरी जो धर्मपत्नी है वो मेरा बड़ा अच्छा साथ देती है।
वाह! वेरी गुड।
बच्चों का पालन पोषण उसकी जिम्मेवारी है और मैं बाहर वाले बच्चों की जिम्मेवारी मेरी है।
वाह!
हमने ये अपना आप में एक समझौता किए हुए हैं कि बाहर के बच्चे मेरे, घर के बच्चे आप, ये आप देखोगे, मैं बाहर वाले देखूँगा।
ये तो बहुत बड़ी बात कह दी।
तो ये एक ये ये एक अच्छा हमारे अंदर दोनों में एक अच्छा गुण है कि दोनों इसको अच्छे तरीके से निभा रहे हैं और बड़ी खुशी मिलती है उसको।
<laughs>
जब मैं प्रोग्राम करके आता हूँ तो बहुत खुश होती है कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और वो मेरे से ज़्यादा खुश होती है। ये हमारा एक रहस्य है।
ये तो बहुत अच्छा है, मेरा ख़्याल ये एक अच्छे कर्मों की बात है कि जिसको जीवन साथी भी वैसा ही मिलता है जैसा आपकी आपकी सोच को जो समझ सके, आपको जो आपके हौसले को जो दुगना कर सके और ये अच्छे कर्मों की बात है। अच्छा ये बताइए मु- अ, आप अभी कोविड से पहले जो कबड्डी के हालात हैं इंडिया में, जब से ये कबड्डी ऊंचाइयाँ छूने लगी है तो बहुत प्रॉब्लम भी साथ-साथ आ रही है। तो कबड्डी का क्या सिचुएशन है इंडिया में?
इंडिया देखो जन्मदाता है कबड्डी का और जो जन्मदाता होता है उसके डीएनए में भी कबड्डी रहती है और जिसके डीएनए में कबड्डी हो तो वहाँ का जुनून और उसके हौसले और उसकी परिकल्पना करना बड़ा हम जैसे के लिए बड़ा मुश्किल काम है।
जी। जी।
पर जितना मैंने बारीकी से कबड्डी को जाना है, पहचाना है, उसके अंदर मैं घुसा हूँ, तो आज हिंदुस्तान की कबड्डी एक बुरे दौर से गुजर रही है, जिसका जिसका खामियाजा देर सवेर हमारे प्लेयर को भुगतना पड़ रहा है।
जी। जी।
फेडरेशंस के अपने तौर तरीके हैं कबड्डी चलाने के।
और उसके बावजूद जो बच्चों की जो लड़ाई है, खेल से जुड़ने की, खेल की भागीदारी की, आगे बढ़ने की, मौका मिलने की, ये सारी कहीं ना कहीं छूट जाती है जब इस तरह का माहौल कहीं कबड्डी में आता है या किसी भी खेल में आता है या किसी भी संस्था में आता है तो कहीं ना कहीं दुख जो होता है वो उस, उसी को होता है जो उसका हकदार होता है।
जी। इसका कारण क्या है Surinder Pahal जी? इसका कारण क्या है? जब स बड़ी नहीं थी, एक प्लेटफ़ॉर्म में थी, तभी कोई प्रॉब्लम थी, नहीं थी। अभी जब इसका विस्तार हो रहा है, बढ़ रही थी, तो ये क्या कारण हो गया?
उसके बावजूद जब ये कबड्डी अपनी चरम सीमा पे थी तो कुछ लोगों की महत्वाकांक्षा बहुत बढ़ गई थी।
जी।
और जब महत्वाकांक्षा कुछ ज़्यादा बढ़ जाती है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें छूट जाती हैं, उसमें प्लेयर सफ़र करते हैं।
जी। ओह!
तो वही चीज़ें सारी महत्वाकांक्षा की वजह से हुई, नहीं तो कबड्डी में ये दिन नहीं आते अगर महत्वाकांक्षा नहीं बढ़ती किसी पर्सन की, किसी ग्रुप की। और आज कबड्डी कोर्ट में गई हुई है, कोर्ट का डिसीज़न पे इंतज़ार पे बैठी है और कोर्ट भी अब कोविड की वजह से चार महीने से तो लॉकडाउन इंडिया में चला हुआ है और मुझे लगता है कि दो तीन महीने और निकलेगा अभी।
जी।
ये ट्वेंटी ट्वेंटी का जो साल है, मुझे लगता नहीं कबड्डी इस ट्वेंटी ट्वेंटी में कुछ ज़्यादा हम कबड्डी के अंदर कुछ कर पाएँगे और प्लेयर के लिए कुछ इस कबड्डी में ज़्यादा कोई खुशखबरी मिलने वाली है, मुझे ऐसा लग नहीं रहा।
तो हमें क्या करना चाहिए? जैसे जिस हालातों में हम गुज़र रहे हैं, इंडिया में बहुत अलग-अलग फ़ेडरेशनें हैं, एसोसिएशनें हैं, क्लब्स हैं, लेकिन चलो जो गवर्निंग बॉडी है वो तो एक ही रहेगी एकेएफआई। तो क्या हमें वैसा करना चाहिए ये कबड्डी में हम सारे जुड़ के काम करें, एक मंच पे काम करें, कैसे हो सकता है ये? क्या सुझाव आपका?
मेरा एक ही सुझाव है कि सभी मिलके, मैंने तो कोई पद और कोई किसी का लालच मैंने छोड़ रखा है। मेरा एक ही लालच है कि मैं उन बच्चों तक पहुंचूं, उस ग्रामीण आंचल के बच्चों तक पहुंचूं जिनको मौका नहीं मिला, जिनको प्लेटफॉर्म नहीं मिला।
जी।
मैं इसीलिए इसीलिए कबड्डी को प्रमोट करने के लिए गाँव हर उस घर तक, उस डोर तक जब पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ कि वहाँ से बच्चे निकले और इस देश की प्रतिभा बने। और मैं तो कहता हूँ कि सभी को यही अपनाना चाहिए कि सब लोग बच्चों के बीच में जाएँ। अब तो चलो लॉकडाउन है, मैं तो दो साल से आप देख रहे हो कि मेरा हर प्रोग्राम एक एक दिन में मैं तीन तीन प्रोग्राम किए मैंने लगातार, और मैंने बच्चों को कुछ स्लोगन भी दिए हैं कबड्डी में आके, और स्लोगन भी काफी अच्छे पॉपुलर रहे।
हुँ। जी, जी।
मैंने बेटियों को लेके खासकर कबड्डी में कहा कि बेटियों को प्रमोट करो, क्योंकि बेटियाँ जिस दिन प्रमोट कबड्डी में होंगी उसी दिन कबड्डी का भविष्य बहुत उज्जवल हो जाएगा।
जी। जी।
और खेलों का भविष्य बेटियों के ऊपर टिका है। मैं कबड्डी की बात नहीं करता, मैं हर खेल की बात करता हूँ।
खेल ठीक है।
खेलों में खेलों में अगर बेटियाँ अगर आगे आएँगी, फिफ्टी परसेंट आबादी हमारी बेटियों की है। जब फिफ्टी परसेंट आबादी बेटियों की, तो खेलों में भी फिफ्टी परसेंट हिस्सेदारी बेटियों की होनी चाहिए। तभी हम
ये क्या क्या रीज़न है पहल साहब? क्योंकि जब मैं भी खेलता था तो तभी क्या होता था माँ बाप बच्चियों को जाने नहीं देते थे, सेलेक्ट हो जाती थी बे, बेटियाँ उसको जाने नहीं देते थे। तो क्या रीज़न है कि हम लोग खुद दूसरे की बेटियाँ खेलते हुए उनको देख सकते हैं, शॉर्ट्स पहने, टॉप्स पहने, क्या हम अपनी बेटी को नहीं देख सकते? क्या उनमें हमें अपनी बेटी नहीं दिखती?
हाँ। हाँ, ये थोड़ी सी अभी मानसिकता थोड़ी सी अभी है, उसको चेंज करने के लिए अच्छे लोगों को आना पड़ेगा और एक विश्वास पैदा करना पड़ेगा पेरेंट्स के अंदर कि ये जो बेटियाँ हैं आपकी बेटी नहीं, वो हमारी बेटी है। जब तक हम इस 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 संदेश को घर घर तक नहीं पहुँचा पाएँगे तो एक भ्रम बना रहेगा, एक सस्पेंस बना रहेगा। पेरेंट्स को एक डर रहता है कि कहीं ना कहीं उनके साथ कहीं अन्याय ना हो जाए और बहुत बड़ी एक माँ बाप की पूंजी होती है तो उसमें वो कहीं ना कहीं डर बना उनको रहता है। इस पे हमने विश्वास हम दिला सकते हैं, जो भी खेल प्रेमी है, जो भी कोचेज है और जो भी कबड्डी से जुड़े हुए लोग हैं, वही उस चीज को आगे बढ़ा सकते हैं। और मैं उस मुहिम में लगा हुआ दिन रात, इसीलिए मैंने बेटियों को लेकर एक स्लोगन भी दिया कि बेटियों में दम, कबड्डी खिलाएँगे हैं।
वाह!
और एक और स्लोगन दिया मैंने, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो स्लोगन ऑलरेडी चला हुआ पूरे देश में, पूरे विश्व में।
जी।
मैंने कहा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और बेटी खिलाओ, और बेटी खेलेगी तो वो लड़ना सीखेगी, बेटी लड़ना सीखेगी तो वो जीतना सीखेगी, बेटी जीतना सीखेगी तो उसका कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, और जब बेटी का कॉन्फिडेंस डेवलप होगा तो वो एक दिन इतनी सशक्त हो जाएगी, उसको किसी प्रकार का भय, उसके डर, वो सब उसका निकल जाएगा और इतनी मजबूत हो जाएगी वो डिसीजन लेने में और घर चलाने में। आगे चल के वो माँ भी बनेगी। जब माँ बनेगी तो अपना बच्चा भी उसका स्वस्थ होगा, जब बच्चा उसका स्वस्थ होगा तो पूरी जनरेशन एक ऐसी सुंदर, एक स्वस्थ होगी। तो हमें किसी अस्पताल की जरूरत नहीं है इस देश में, इस विश्व में। तभी हम विश्व को एक ऐसे जो हम कल्पना करते हैं उस उस तक ले जा पाएँगे, जब हम बेटियों को ये प्लेटफॉर्म दे पाएँगे, बेटियों को हम यहाँ तक पहुँचा पाएँगे, तभी हम सक्सेस होंगे खेलों में और विश्व को आगे बढ़ाने में।
मेरी ये जो आपकी बातें सुन के बहुत मेरे अंदर वो एक जुनून आया है जो आपने कहा है, अगर हर आदमी ये समझे। मेरे को एक समझ नहीं आ रही, इंडिया के 90% घरों में माता की पूजा की जाती है, वैष्णो माता की, कोई तुलसी माता की, कोई किसी की, तो वो क्या है? वो नारी है।
तो क्या जो हमारी नारी है, जब हम लोग कुछ अत्याचार करते हैं, ये जो भेड़िए उन पर वार करते हैं, क्या उनको तभी वो माता नहीं दिखती? क्या उनमें वो शक्ति उनको नहीं दिखती? मेरा ख्याल ये थोड़ी सी जो हमारी कानून व्यवस्था है उनकी प्रॉब्लम है कि अगर कुछ हो गया, किसी ने कर दिया, तो माँ बाप जो है सारी उम्र लड़ते रहते हैं, उनको जो इंसाफ नहीं मिलता। हमारे इंग्लैंड में आप आधी रात को 12 बजे, 2 बजे या 4 बजे, चाहे बेटी है चाहे बेटा है, किसी पार्क में, रोड में जा सकता है। ये नहीं है कि वहाँ लड़का जाता होगा अकेली लड़की जा रही है, उसको घसीट दिया, उसको पकड़ लिया, ऐसा नहीं है। क्यों? यहाँ कानून सबके लिए बराबर है। यहाँ बच्चे, बूढ़े, औरत, मर्द सब बराबर हैं। आपने देखा होगा हमें कोई पानी का गिलास भी देता है, अगर बेटा भी देता है, बेटी भी देती है, हम थैंक यू कहते हैं। इंडिया में शर्म करते हैं अगर आपको आपकी बेटी या बेटा पानी ला के देते हैं, पानी का गिलास पकड़ लिया, घड़स से चढ़ लिया, रख दिया। हमें कोई भी देता है, हम कहते हैं थैंक यू, थैंक यू. क्यों? यहाँ ये कहते हैं अगर वो छोटा है उसकी भी इज्जत है, अगर मैं बड़ा हूँ मेरी भी इज्जत है। ये नहीं जो बड़े हैं उसकी इज्जत है। इंडिया में क्या है कि मैं बड़ा हूँ, मेरे को कुछ नहीं कहना। ये संस्कार नहीं है, ये लैक ऑफ एजुकेशन है, मेरा ये मानना है। और जब आपने कहा है कि बेटियां पढ़ेंगी, बेटियां सीखेंगी, जमाने के साथ लड़ना, कानून के साथ लड़ना, अपने आप को स्ट्रांग बनाएंगी, तो फिर किसी की हिम्मत नहीं उनको हाथ डाल सके। ये आपने बहुत अच्छे पॉइंट करे कि बेटियों को आगे आना चाहिए। इसमें सबसे ज्यादा जो हमारे परिवार है, पेरेंट्स है, उनका हाथ है। वो उनको जरूर किसी ना किसी खेल में खेलने के लिए लेके जाएं, ये सपना देख के कि मेरी बेटी कल देश के लिए खेले।
बिल्कुल सही। इसलिए मैंने एक स्लोगन और दिया पूरे देश में, क्योंकि हमारा आचरण खुद ठीक होगा तभी हम उन बच्चों में भी वो आचरण डाल पाएंगे, और वो बच्चे तभी आप पे एतबार करेंगे, बच्चे तभी आप पे विश्वास करेंगे, उनके पेरेंट्स भी आप पे विश्वास करेंगे।
जी। जी।
यही हमने पूरे, यही माहौल हमने कबड्डी के अंदर बनाना है। जो ऑर्गेनाइजर हैं, जो इस कबड्डी के फाउंडर और जो कबड्डी के फेडरेशन के लोग हैं, इन लोगों को एक साफ सुथरी साफ छवि के लोग इसमें आगे आए और उन पेरेंट्स को एक विश्वास जिताएं और बच्चों को विश्वास दिलाएं कि हम आपके असली पेरेंट्स हम हैं, हम गुरु हैं आपके, तो तब जाके हम इस, इस सफलता को हासिल कर पाएंगे। मैंने इसलिए एक स्लोगन और दिया, नशे से भी दूर रहना पड़ेगा हमारे जितने भी लोग हैं।
जी।
मैंने स्लोगन दिया, ना पान बीड़ी सिगरेट, ना तमाकू ना शराब, हमें तो नशा है कबड्डी का जनाब।
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, वाह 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 वाह। क्यों कि ये जो नशे है ये तो आदमी की बॉडी को खोखला कर देते हैं, तो अगर पहले ही
बॉडी को खोखला करते हैं, उसकी सोच को खराब करते हैं और उसको अच्छे और बुरे की परख नहीं रहती और जीवन में वो आदमी बच्चों को क्या शिक्षित करेगा, क्या बच्चों को देगा।
बिल्कुल ठीक।
इसलिए मेरी सबसे निवेदन है कि उस ऐसे लोग आए कबड्डी में जो इस तरह का आचरण करें। मैं चाय, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, शराब, प्योर वेजिटेरियन, मैंने आज तक इन चीज़ों का कोई टेस्ट नहीं पता। मैं जैसा हूँ, गाँव से आया था, जो प्लेयर था, वैसा का वैसा आज भी दिल्ली में हूँ। फाइव स्टार कल्चर भी देखता हूँ, दिन में कितनी पार्टियाँ भी देखता हूँ, बड़े से बड़ी पार्टी में रहता हूँ। हिंदुस्तान की ऐसी कोई पार्टी नहीं होगी जिसमें मैं ना जाता हूँ। तो ये अपने आप पे एक कंट्रोल होना चाहिए और जीवन में वही आदमी बच्चों को शिक्षित कर सकता है, जो गुरु खुद ऐसा होगा तो वो बच्चों को भी वही आगे बढ़ा सकता है और वही विश्वास पा सकता है। ऐसे हमें ऐसे लोगों की ज़रूरत है कबड्डी में और तभी हम कबड्डी को आगे बढ़ा पाएँगे। कबड्डी नहीं, हर खेल में, खेलों में शिक्षित जो भी शिक्षा से संबंधित, जो भी गुरु और बेटे का, बेटी का नाता है, उसमें जो जुड़े हुए लोग हैं, उनको ये सारे संस्कार देने पड़ेंगे बच्चों में और अपने आप में भी ग्रहण करने पड़ेंगे, तभी हम सक्सेस होंगे।
ये आपकी बात बहुत महत्वपूर्ण है और आपने बिल्कुल सही कहा है। पहले हमें अपने आप पे लागू करना पड़ेगा। यहाँ हमारे इंग्लैंड में क्या था, यहाँ कबड्डी होती है पचास साल से, सर्कल कबड्डी ज़्यादा होती थी। तो उसमें क्या है, सिर्फ 99 परसेंट नहीं हंड्रेड परसेंट वहाँ मेंस ही होते थे, बहुत भीड़ होती थी। तो मैंने कहना शुरू कर दिया, मैंने कहा कि आप अपने बेटियों को, अपनी वाइफ को कम से कम लेके आया करो, कितना बड़ा खर्चा करते हैं, इतना टाइम लगाते हैं। तो क्या कुछ लोग बोलने लगे, यार ये तो बोलने वाला है, बोलता है, ठीक है, पहले करे तो सही। मैंने उस दिन से ठान ली, मिसिस और मैं आज कितने साल हो गए हैं, हर टूर्नामेंट में, हर कबड्डी की मीटिंग में, कहीं भी कुछ हो, मिसिस और हम, मैं इकट्ठा हम इकट्ठे जाते हैं। ये कि पहले मैंने सीखा है और मैंने करना शुरू किया है, तो अभी मैं लोगों को कहता हूँ, जैसे आपने कहा है, मैं उनको लेके जाता हूँ, ये देखो मेरी धर्मपत्नी मेरे साथ है, कहीं भी टूर्नामेंट में आप किसी भी फोटो में देखो, वो मेरे साथ होगी। ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है, पहले हमें अपने आप पे वो लागू करना चाहिए जो हम कंडीशन से लोगों को कहते हैं, तो फिर लोग भी उसको मानेंगे।
बिल्कुल। और इसलिए मैंने कबड्डी में सभी बच्चों के मोटिवेशन के लिए बेटे को, बेटी को एक स्लोगन और दिया मैंने। जब दो साल से मैं लगातार गाँव में घूम रहा हूँ, हर उस गली कुछ गलियों में घूम रहा हूँ, हर उस ग्राउंड में जा रहा हूँ, मैंने एक स्लोगन दिया सभी जवानों के लिए, बच्चों के लिए, जय जवान, जय किसान और जय मैदान।
हम्म। जी।
मैदान का मतलब प्लेयर,
वही लड़ाई का मैदान और खेल का मैदान, दोनों मैदान, जहाँ आपकी आपकी ताकत पक्की होती है।
खेल का मैदान, दोनों मैदान। क्यों? अगर जवान जवान अगर सीमा पे हमारी रक्षा करता है, किसान अगर हमारी मिट्टी से लड़के हमारे लिए फ़सलें उगाता है, हमारा अन्न पैदा करता है, इसीलिए प्लेयर भी हमारे लिए सात समंदर पार जाके देश के लिए मेडल लेके आता है।
जी। जी।
उसकी भी जय जयकार होनी चाहिए। उसकी जय जयकार तभी होगी जब जय मैदान होगा, मैदान की जय जयकार होगी। तो मैंने ये स्लोगन इसलिए दिया, जय जवान, जय किसान और जय मैदान।
ये आपने जय मैदान, ये बिल्कुल आपने ठीक कहा, क्योंकि आपकी जो जन्मभूमि है वो किसान से है। तो यहाँ से मेरा ख़्याल बहुत से जो बच्चे हैं अपना प्रो कबड्डी में और इंडिया के लिए खेले।
हाँ हाँ अस्सी परसेंट बच्चे या तो जवान के हैं या किसान के हैं।
बिल्कुल ठीक, ये आपकी बात
मैक्सिमम मैक्सिमम बच्चे उन्हीं के हैं और मैदान हमने खिलाड़ी के लिए दिया। खिलाड़ी मज़बूत होगा जिस देश की, कोई भी विश्व का देश देखेंगे, जिस देश की मेडल तालिका और हेल्थ तालिका दोनों टॉप पे है, वही विश्व शक्ति बनने की कगार पे है।
जी।
दोनों ही चीज़ों हमें आगे बढ़ानी है, अगर देश को आगे बढ़ाना है तो। चाहे कोई भी देश है, विश्व का कोई भी देश है, आप उसकी तालिका उठाओ, हेल्थ रेट और मेडल रेट दोनों ही टॉप पे होनी चाहिए, तभी वो देश आगे बढ़ेगा, तभी प्लेयर आगे बढ़ेगा और तभी देश आगे बढ़ेगा।
इसके साथ मैं और जोड़ना चाहता हूँ, जो मेरी अपनी खुद की अ, क्या बात है खोज है। जैसे आपने देखा है रिसेंटली में एक और जो एक्टर है, वो अपना सुसाइड कर लिया है। तो ऐसे बहुत से जवान हैं, वो सुसाइड करते हैं। ये क्या हो गया? उनकी बॉडी देखो आप कितनी परफेक्ट बॉडी है, एवरीडे जिम में जाते हैं। तो ये एक कमज़ोरी है, हमने बॉडी को तो अपना वो अ, क्या कहते हैं तंदुरुस्त रहने के लिए उसको तो खुराक दे दी, लेकिन बॉडी की खुराक से पहले हमारे माइंड की खुराक है। अगर अपना माइंड स्टेबल नहीं है, तो आपकी जो बॉडी बनाई हुई उसका कुछ नहीं होगा, क्योंकि माइंड ही आपकी बॉडी को कंट्रोल करता है, माइंड ही आपको कुछ करने के लिए सिग्नल देता है। आपका माइंड बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। आपको अपनी ट्रेनिंग के साथ-साथ आपके माइंड की एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए, ताकि आप जो है ये अपने अ, क्या बोलते हैं स्ट्रेस में ना जाएँ। जब आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है, तो फिर आप कुछ नहीं सोचते। जैसे लोग क्या करते हैं, ठीक है मैंने सुसाइड कर लिया, उसको किसी की याद नहीं आती, फैमिली की नहीं आती, पेरेंट्स की नहीं आती, सुसाइड कर लेते हैं। अरे अगर जीवन देना ही है अपना, भगवान ने आपको दिया है, तो किसी बूढ़े माँ-बाप के चरणों में लगा दो। मारने की बजाय किसी बूढ़े माँ-बाप के बेटे बन जाओ, उनकी सेवा करो, जिनका कोई नहीं है उनकी सेवा करो। भगवान ने आपको शरीर दिया है, लेकिन इसके साथ-साथ मैं ये ज़रूर कहूँगा, सब प्लेयरों को अपना माइंड जो है उसको संतुलन करो। माइंड की एक्सरसाइज यही है, आप ज़रूर योगा करो, चाहे आप योगा करो और चाहे आप ये क्या बोलते हैं थोड़ा अभ्यास करो, ताकि जो आपका मन कंट्रोल रहे, आपका ब्लड प्रेशर ना बढ़े, आपके दिमाग में गंदी सोच, ये घिनौनी सोच जो है सुसाइड करने की कभी ना आए।
अभ्यास करो।
तो आपने बहुत अच्छी बातें कही है।
बिल्कुल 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 सही कहा आपने।
हमने
इसके लिए मैंने एक स्लोगन दिया है पूरे देश में, सभी जवान के लिए, सभी बच्चों के लिए, हर बूढ़े के लिए, जवान कोई भी है चाहे वो, सबके लिए वो लागू होता है सबके ऊपर।
हम्म।
पानी से नहाएगा सिर्फ़ लिबास बदल सकता है, पसीने से नहाएगा इतिहास बदल सकता है। तो जीवन में आदमी को थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करनी चाहिए, पसीना बहाना चाहिए। पसीना बहाएगा तो बॉडी कूल हो जाती है, ठंडी हो जाती है बिल्कुल। जो स्ट्रेस है वो एकदम से निकल जाता है। मैं जब भी स्ट्रेस में आता हूँ, मैं ग्राउंड में निकल जाता हूँ, दो घंटे पसीना बहाता हूँ, उसके बाद बिल्कुल कूल ऐसे हो जाएगा बिल्कुल। मैं इसीलिए मैंने ये स्लोगन पूरे देश में दिया, पानी से नहाएगा सिर्फ़ लिबास बदल सकता है, पसीने से नहाएगा इतिहास बदल सकता है।
देखो, पसीने से वही नहाएगा जो इतनी ज्यादा मेहनत करेगा तो पसीना निकलेगा। सो कहने का ये है कि मेहनत करोगे तो पसीना निकलेगा, असली मेहनत करोगे तो पसीना निकलेगा। अगर आप ड्रग्स लोगे, ये दूसरी उल्टी बातें करोगे तो ये पसीना नहीं निकलने का। पसीना तभी निकलेगा जब आप असली मेहनत करोगे, जैसे किसान का पसीना निकलता है खेत में काम करने के लिए। अच्छा, ये बताइए पहल जी, आपकी ये आपने जो कितना कुछ बोला है, कहा है, आप कितना कुछ कर रहे हो, ये बताइए कुछ आप इस लेवल पे कुछ इंडिया में भी करने की सोच रखते हो? जो आपने कहा है इसको आगे ले जाने के लिए कुछ आप भी करना चाहते
बिल्कुल, अगर मुझे मौका मिला कबड्डी के अंदर, कोई भी कोई भी मुझे मौका मिला, कोई जिम्मेवारी मिली, चाहे मुझे डिस्ट्रिक्ट की मिले, चाहे मुझे कोई भी मिले, चाहे जिम्मेवारी ना भी मिले, मैं अपनी बातों पे अडिग रहूँगा और मैं जो काम कर रहा हूँ बिल्कुल उसी पे करता रहूँगा।
हैं? हम्म।
पद तो एक किसी चीज की मोहताज छोटे मोटी होती है, पर मैं इन चीजों से मैं इन चीजों को नहीं मानता। मैं आज पूरे हिंदुस्तान में ऐसी कोई शख्सियत, कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ मुझे ना बुलाया जाए, जहाँ मेरे बातों को ना कहीं प्लेटफॉर्म पे, विचारों को ना कहीं सुना जाए।
हम्म।
तो मैं लगा हुआ हूँ, मैं अपनी उस पे लड़ाई पे, अपनी बातों पे लगा हुआ हूँ, मुझे जरूर सफलता मिलेगी।
जी।
और मैं उस एक छोटी सी एक आपको कहानी बता दूं।
हम्म।
एक सज्जन नदी किनारे जा रहा, समुद्र के किनारे जा रहा था और समुद्र से मछलियां आके तला बाहर आके गिर रही थी, तो वो एक को उठा के समुद्र में फेंक रहा था।
जी।
तो एक वहाँ से कोई और अपरिचित आदमी भी जा रहा था, वो कहने लगा अरे बड़ा मूर्ख आदमी है, एक मछली को उठा के फेंक रहा है तो लाखों मछलियां पड़ी हुई हैं, किस किस को बचाओगे आप? तो उस आदमी ने जो एक मछली उठा रखी थी वो पानी में फेंकते हुए कहा कि इसको तो मैं बचा सकता हूँ। तो हम उस नीति पे चलना चाहिए, हमने जितना हम हमारा सामर्थ्य है हम उसको करते रहना चाहिए। हो सकता है कि आपको भगवान ऊपर से आपको बड़ा मौका दे तो आपको बड़ी जिम्मेवारी मिल सकती है। जितनी जिम्मेवारी आपको मिली उसी को आप अच्छे से निभा लो। मेरा तो यही मानना कि जो जिम्मेवारी मुझे मिली, आज जितनी भी जिम्मेवारी मेरी है मैं उसको अच्छे से निभाऊँगा और बच्चों के लिए तय दिल से लगा रहूँगा और जो भी उनको जरूरत पड़ेगी उसको प्लेटफॉर्म हम दिलाने की मैं उसकी लड़ाई के लड़ता रहूँगा।
बहुत-बहुत मेहरबानी और आपका इतनी अच्छी सोच कबड्डी के लिए। मेरा ख़्याल है अगर सारे ही जैसे आपने कहा ज़िम्मेवारी अगर सब ही अपनी-अपनी ज़िम्मेवारी समझ लें, तो मेरा नहीं ख़्याल कि कहीं भी कोई टोट या कोई गैप रह जाएगा। कुछ लोग हैं जो ज़िम्मेवारियों से कतराते हैं, उनको ज़िम्मेवारी मिली है लेकिन वो निभाते नहीं हैं जैसे उनको निभानी चाहिए। तो ये अच्छा ये बताइए मुझे जो आपके वहाँ जाट समुदाय है अ, उनका कोई है अ, प्रोग्राम कोई फ़ॉरेन में होने की कोई संभावना है इंग्लैंड में?
हाँ वो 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 हर वो हर साल प्रोग्राम करवाते हैं। Jat Canada, America, Australia, New Zealand, German, France, Europe में, यूके में वो लोग हर साल प्रोग्राम करते हैं।
जी। जी।
तो उन्होंने पहले प्रोग्राम के पता नहीं था लॉकडाउन लंबा चलेगा तो ये प्रोग्राम पहले से तय था। वो दिल्ली आके मुझे इनवाइट करके गए थे।
डेट रखी। जी।
तो अब ये प्रोग्राम ऑनलाइन रहेगा, जैसे आज हमारी बात हो रही है।
जी।
तो ये प्रोग्राम फिजिकली न होके तो ये ऑनलाइन रहेगा।
हुँ।
तो ये 28 तारीख को तीन बजे उस पर मैं ऑनलाइन रहूँगा।
जी।
और खेलों के प्रति वो जो लोग मुझसे लंबे समय से जुड़े हुए हैं, वो सारे लोग मुझसे उम्मीद रखते हैं कि मैं खेलों के बारे में कुछ ज़्यादा उनको बताऊँ और खेलों को कैसे आगे बढ़ाया जाए उसके बारे में अपने विचार रखूँ।
जी। हुँ।
तो मैं उनको ये सारी बातें बताऊँगा। और हिंदुस्तान में खासकर मैं हरियाणा प्रदेश का रहने वाला हूँ। हरियाणा प्रदेश आज खेलों में थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता है।
आगे, हाँ।
वो मिट्टी ऐसी मिट्टी है, जैसे आपने बताया, वो अभी आप कह रहे थे कि बॉम्बे वाले ऐसा क्यों करते हैं।
हुँ।
कंगना रनावत को मैंने यही बात कही। मैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के एक प्रोग्राम में चीफ गेस्ट था बॉम्बे के अंदर।
जी।
वहाँ सारी फिल्मी फिल्मी दुनिया आई हुई थी।
जी।
160 कंट्रीज़ का प्रोग्राम था।
जी।
तो मैं गेस्ट ऑफ़ होनर था। चीफ गेस्ट मेनका गांधी जी, श्रीमती मेनका गांधी जी थी, जो पहले मिनिस्टर थी।
हुँ। जी।
तो वो संयोग से किसी कारण से गई नहीं तो चीफ गेस्ट उन्होंने मुझे बना दिया।
जी।
तो कंगना रनावत को जब बात आई, आप यही वाली बात आई तो मैंने उसको एक बात कही, मगा देखो कंगना रनावत में कितना चेंज है। ये चेंज क्यों है? उसका मैंने बताया कि कंगना रनावत ने जब से हरियाणवी फ़िल्में बनाई है, हरियाणवी लैंग्वेज में एक ऐसा थोड़ा सा बेटियों के लिए भी एक ताकत है। हरियाणवी लैंग्वेज जो है ना, थोड़ी सी एक अखर सी भाषा है।
हुँ।
तो मैंने कहा कि आपने जब से हरियाणवी फ़िल्में बनाई, हरियाणवी लैंग्वेज को पकड़ा, तब से आपका कॉन्फिडेंस डेवलप हो गया है। और वो कॉन्फिडेंस के बाद आप पहले देखोगे हरियाणवी फ़िल्मों से कंगना रनावत कितनी डिप्रेशन में थी, उसके बाद कंगना रनावत को देखो।
जी। जी।
तो वो मान गई, वो कहने लगी कि आपने कमाल कर दिया, उसके बाद मेरे में बहुत बड़ा परिवर्तन आया। तो मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि आदमी स्ट्रोंग बनता है, एक तो मिट्टी का बड़ा प्रभाव रहता है कि आदमी को दिन में मिट्टी से लड़ना चाहिए, चाहे वो मिट्टी का खेत में लड़े, चाहे वो ग्राउंड में लड़े, मिट्टी से लड़ेगा या खेलेगा मतलब मिट्टी से लड़ना आदमी का, बेटी का, बेटे का लड़ना बहुत ज़रूरी है दिन में एक बार।
जी। जी।
और दूसरा उसकी जो भाषा है, भाषा में थोड़ा सा रोब आना चाहिए, रोब।
अंदर से भाषा निकलनी चाहिए सच्चाई की, भाषा में रोब आना चाहिए। तो इस तरह का जब दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन बनेगा तो वो उसका कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाएगा। तो मैंने उनको यही कहा कि आपका जो कॉन्फिडेंस जो है पहले वाला और अब वाले में बड़ा दिन रात का अंतर है। आप पहले कंगना जो हरियाणवी फ़िल्मों से पहले कुछ थी, अब कुछ है। तो वो कहने लगी, आप बिल्कुल सच कह रहे हैं, मेरे अंदर बहुत परिवर्तन है।
ये बिल्कुल बात आपकी ठीक है। और ये देखो सबसे बड़ी बात ये है कि इतनी बड़ी स्टार होके उसने माना भी ये ठीक है। तो आपको मैं बताता चलूँ, ये जो अभी अ, हमारे बॉलीवुड के स्टार, यंग स्टार ने सुसाइड किया है, तो अभी हमने क्या किया है, हमने ये एक चेन लॉन्च करी है कि हम प्रेस अप करेंगे, डंड मारेंगे, डंड।
हम्म।
क्यों बोलते हैं कि जैसे आपने कहा है पसीने से नहाएगा तो अ, बलवान बनेगा, ठीक है?
हम्म। पानी पानी से नहाएगा, सिर्फ़ लिबास बदल सकता है, पसीने से नहाएगा, इतिहास बदल सकता
बस बनेगा तो हाँ, तो उससे से ये है कि ये जो कसरत है, जो एक्सरसाइज़ है, आपको जिम जाने की, वहाँ जाने की नहीं, जब आपके अंदर प्रेशर आया, कुछ ऐसी बात आई, तो आपने ए, प्रेस अप करनी है, तो जिसको बोलते हैं डंड पेलने हैं। तो हमने क्या किया है कि ये खत्म करने के लिए कि हमें सुसाइड नहीं करना, हमें सबका समर्थन चाहिए। हर एक को बोला है कि वो अपनी वीडियो बनाएगा जिसमें वो कम से कम 25 अ, डंड मारेगा और वो पोस्ट करेगा। तो ये चेन होगी, ये एक चैलेंज होगा जो यंगस्टर हैं खास करके, नहीं हम सुसाइड नहीं करेंगे, हम बलवान बनेंगे। जैसे आपने कहा कि सोच बदलनी है, सोच बदलेगी आपकी तो आपका किरदार बदलेगा, आपका किरदार बदलेगा, आपका फ्यूचर बदलेगा, आपका फ्यूचर बदलेगा, आपको सुसाइड करने की जरूरत नहीं होगी। इस दुनिया में, इस दुनिया में भगवान ने हमें भेजा है, किसी ने बनाया नहीं है।
है बिल्कुल।
फिर हम किसी के कहने पे अपनी जिंदगी को क्यों दे दें, क्यों निसार कर दें? आप तो चले जाते हो, वो तो चले गए हैं, लेकिन जो उनकी फैमिली है, उनकी जो प्रॉब्लम्स बढ़ गई है, उसका जिम्मेदार कौन है? आप हो।
बिल्कुल बिल्कुल।
वो कहते हैं ना, यू, यूँ तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएँगे हम, यूँ तो घबरा के कहते हैं मर जाएँगे हम, अरे मर के भी चैन ना पाया तो कहाँ जाएँगे हम।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्या फायदा उस सुसाइड करने का जो आपकी फैमिली बाहर पीछे तड़फ रही है और आप वहाँ उसको देख रहे हो, वापस नहीं आ सकते।
बहुत है।
सो सुसाइड करना सोचना ही पाप है। आप अपने जो फैन हैं, आपके लवर्स हैं, बहुत बच्चे आपकी कदर करते हैं, आप उनके लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं?
मैं यही मैसेज दूँगा कि वो अपने जीवन में एक सपना ज़रूर देखें और सपने को हकीकत में बदलने के लिए वो दिन रात जागें और उस जब तक वो सपना उनका हासिल ना हो तब तक वो लगे रहें। और मैंने जो स्लोगन उनको उनको दिए हैं ये सारे अपने जीवन में ग्रहण करें। जीवन में उनको कोई भी नहीं हरा सकता। अगर ये जो स्लोगन मैंने दिए हैं, ये बच्चे अगर ग्रहण करेंगे इनको तो वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस होंगे।
जी।
और जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, उनसे किसी को भी घबराना नहीं चाहिए। हम भी ऐसे उतार चढ़ाव को पार करके पहुँचे हैं और ये सारी चीज़ें उन्होंने अपने जीवन में ग्रहण करनी पड़ेंगी और जीवन एक बहुत बेहतरीन तोहफा है कुदरत का।
वाह!
इसको संजीदगी से जिए, बहुत ही संजीदगी से जिए और लाइफ अपनी जी के उसके बाद दूसरों को भी उसका आनंद दिलाएँ, यही एक सच्ची लाइफ है और यही सच्चा कर्तव्य है जीवन।
ये बहुत बढ़िया आपने बात करी और बहुत ही खुशी हुई कि भारत माता के सपूत, ये होते हैं भारत माता के सपूत, जो ये सोचते हैं मेरे देश ने मुझे क्या दिया, वो ये सोचते दिन रात, अरे मैं देश को क्या दे सकता हूँ, मैं इस दुनिया को क्या दे सकता हूँ।
जी, बिल्कुल।
आपने यही सोच के एक कदम उठाया है कि मैं कबड्डी को क्या दे सकता हूँ, तो हर के हर हर कोई सारी गेम नहीं कर सकता, हर को एक एक ही गेम का वो जिम्मेवारी दायित्व लेना पड़ता है। तो चलो आपने कबड्डी को चुना है और बिना निस्वार्थ के आप जो झंडा लेके निकल पड़े हो। तो मेरी इस विशेष आपके साथ हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा है, कहीं भी आपको कोई ज़रूरत पड़े मेरी तो मैं हाजिर हूँ। तो ये मोटिवेशन जो आपने दी है, आशा है कि हम मिल के इंडिया में, हरियाणा में और या दिल्ली में कुछ बड़ा करेंगे। यहाँ सब बच्चों को इनवाइट करेंगे जो उसमें डिजर्व करता है।
बिल्कुल बिल्कुल। कबड्डी को लेके तो बहुत बड़ी मुहिम लॉकडाउन बीच में आ गया, बहुत बड़ी मुहिम छेड़ने का आपके मार्गदर्शन में एक प्रोग्राम था। वो मौका फिर मिलेगा, बच्चों को उसका हक ज़रूर दिलाएँगे और ऐसे लड़ते रहेंगे और बच्चों के लिए जब तक जान है, जहान है और जब तक हम हैं, तब तक हमारे बच्चे हैं और जीवन में यही एक दूसरे के दो सिक्के के पहलू हैं और इसी को हमने बना के रखना है।
जी। यही वर्ल्ड कबड्डी कहती है, one vision one kabaddi, peace love unity, don't be baddie play kabaddi. आप खराब रास्ते में मत जाओ, कबड्डी के प्लेयर बन जाओ। वो बोलते हैं ना कि क्या करेगा, अरे कबड्डी वो है, मिट्टी लगेगी आपकी, आपकी धरती माँ की आपके शरीर के ऊपर, तो कहते हैं ना कि आपकी काया ही बदल जाएगी।
बिल्कुल।
सो, आपने जो कहा है कि जय जवान नहीं आ क्या बोला आपने दिया था, जय जय मैदान।
जय जवान, जय किसान और जय मैदान।
तो ये है कि भी जिसको खेल प्यारी है वो अपने मैदान में उतर जाए और अगर उनको कोई हेल्प चाहिए तो आपके साथ संपर्क करें।
बस। बिल्कुल बिल्कुल।
पहल साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सच हमारे साथ बात करने के लिए। और ये जो आपने मैसेज दिया है, मैं कोशिश करूँगा जो हमारे सारे फॉलोअर हैं KABADDI को के उनके, उनको जाए और आपकी शिक्षा पे चलें। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
मेरा भी सभी विश्व के सभी प्लेयर्स को, विश्व के सभी कबड्डी प्रेमियों को, सभी विश्व के कबड्डी पदाधिकारियों को मेरा तहे दिल से नमस्कार और बहुत बहुत आप लोगों का जो प्यार मिला, आप लोगों का जो सहयोग मुझे मिला हुआ है, मेरा तहे दिल से नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत। सो ये थे Surinder Pahal जी, जो इंडियन गवर्नमेंट में बहुत अच्छी पोस्ट पे हैं और दो साल से कबड्डी के साथ जुड़े हुए हैं और ऐसा जुनून है इनमें, ये हर जगह कहीं भी कहाँ भी इनको कोई सम्मानित करता है, बुलाता है तो ये बड़े चाव से चले जाते हैं। मैं तो देखता रहता हूँ कि ये कैसे करते हैं, तो आपने सुन ही लिया उनकी ज़बानी। आइए हम भी ऐसे बने और जो उन्होंने स्लोगन दिए हैं और वो स्लोगन तो उन्होंने दे दिया है, लेकिन उसको अपने जीवन में डालें। जीवन में तभी डाल सकते हैं अगर आ हम लोग सब उन पे चलेंगे। छोड़ दीजिए कौन क्या करता है, कौन किसको क्या कहता है। दुनिया में बहुत लोग हैं, एक दूसरे की पीठ के पीछे बहुत कुछ कहते हैं। अरे स्पोर्ट्स तो मिलाती है, स्पोर्ट्स तो प्यार बनाती है, स्पोर्ट्स तो एक परिवार है जिसमें कोई जात पात ऊंची नीच नहीं है। तो फिर हमारे में ये मतभेद क्यों आ जाते हैं? क्या एक सीट ही सब कुछ हमारे लिए है? क्या एक ऑनर ही हमारे लिए सब कुछ है? अगर ऑनर लेना है तो वो लो जो भगवान से आशीर्वाद मिले, अच्छा आशीर्वाद मिले। आओ सब रल के कबड्डी के लिए, जो हमारी पितापुर की गेम है, हमारी राष्ट्र गेम है, इसको सारी दुनिया में फैलाएँ। ये तभी हो सकेगा अगर हम सब मिलके एक मंच पे इकट्ठे काम करेंगे। तो कमेटियाँ तो होती रहती हैं, किसी को प्रधान, किसी को सेक्रेटरी, किसी को जनरल सेक्रेटरी, किसी को खजांची बनना है, उसके बिना घर नहीं चलता, उसके बिना सॉरी कमेटी नहीं चलती। लेकिन कबड्डी तो हमारी है। तो आओ प्लीज मिलके इस कबड्डी को सारी दुनिया में फैलाएँ। ऐसे करें जैसे क्रिकेट, फुटबॉल है, जैसे हम लोग घर घर में क्रिकेट देखते हैं, फिर कबड्डी क्यों नहीं? तो आप सबका साथ चाहिए, आप सबका आशीर्वाद चाहिए। अगर इस मीटिंग और इंटरव्यू के दौरान हम दोनों से किसी के लिए कुछ अपशब्द और कोई गलत बोला गया हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो आज के लिए इतना ही। तो प्लीज़ आप KABADDI CO को देखते रहिए और ये आगे भी लोगों को फॉरवर्ड करिए। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप अपने क्वेश्चन भेज सकते हो, तो मैं उसके आंसर देने के लिए तैयार हूँ। Thank you, bye bye.